When Frank Buchman's Moral Rearmament Army, Frank Buchman, ये एक प्रसिद्ध व्यक्ति का नाम है, विश्व प्रसिद्ध व्यक्ति का नाम है। इसके बारे में विस्तार से आप थोड़ा और जानें, स्वयं गूगल करके देखें। उसकी एक संस्था थी, उसका नाम था मॉरल रीआर्मामेंट आर्मी। शब्द था आर्मी, फौज, सेना। वैसी सेना नहीं जो राष्ट्रों की होती है, पर युवकों की उसने एक सेना बनाई थी और उसको नाम दिया था मॉरल रीआर्मामेंट, नैतिक रीआर्म करना, ये उसका काम था, उसका लक्ष्य था। और शॉर्ट में एम आर ए के नाम से प्रसिद्ध था। संक्षिप्त में एम आर ए के नाम से ये संस्था विश्व प्रसिद्ध थी। तो when Frank Buchanan's M R A, some 200 strong, visited Madras in 1952, उन्नीस सौ बावन में एम आर ए के लगभग 200 लोग, 200 स्ट्रांग पीपल, जब मद्रास पहुँचते हैं, विजिटेड मद्रास, जो लोग इसके सदस्य थे, कब? उन्नीस सौ बावन में। They could not have found a warmer host in India than Gemini Studio. जब वो मद्रास आए, इस दल के लोग जिनकी संख्या लगभग 200 थी उन्नीस सौ बावन में, तो जेमिनी स्टूडियो ने जितनी उनकी खातिरदारी की, उससे ज़्यादा खातिरदारी उनको नहीं मिल सकती थी। They could not have found, उन्हें मिल नहीं सकती थी, वार्मर होस्ट, और ज़्यादा दिलेर होस्ट, वार्म होस्ट मतलब बहुत दिलेर, दिल वाला मेजबान, होस्ट माने मेजबान, गेस्ट माने मेहमान। सो जेमिनी स्टूडियो के लोगों ने जिस तरीके से गर्मजोशी से उनकी खातिरदारी की, उनका स्वागत किया, ऐसा और कोई नहीं कर सकता था। होस्ट माने एज आई टोल्ड यू मेजबान, वार्मर होस्ट मतलब गर्मजोशी वाला मेजबान। जेमिनी स्टूडियो से ज़्यादा अच्छा नहीं मिलता। Someone called the group an international circus. किसी ने बताया कि ये एक अंतर्राष्ट्रीय सर्कस है। सर्कस आप सब समझते हैं, किसी ज़माने में जेमिनी सर्कस हुआ करता था भारत में, बड़ा प्रसिद्ध सर्कस, जहां जानवरों का खेल दिखाया जाता है। अब इस तरीके के जो सर्कस हैं वो एक तरीके से लुप्त प्राय हो गए हैं या बहुत छोटे स्तर पर हैं। वैसे ऐसे सर्कस आज भी अंदरूनी इलाके में, इंटीरियर्स में छोटे स्केल में मिलते हैं। और सर्कस के गायब होने के कई कारण हैं, but most important is now Capturing animal is a crime. जानवरों को बाँध के रखना, खासकर जंगली जानवरों को एक अपराध है, और इसलिए अब ऐसे जानवरों को जिनसे सर्कस चलता था अब वो अपराध माना गया है, इसलिए सर्कस भी बंद हो चले हैं। तो लोगों ने कहा कि शायद ये जो आए हैं 200 लोग फ्रैंक बुचनान के साथ, फ्रैंक बुचमैन के साथ, मॉरल रीआर्मामेंट आर्मी के लोग, ये शायद अंतर्राष्ट्रीय सर्कस है, ऐसा शुरू में लगा। They were not very good on the trapeze, लेकिन ये लोग ट्रपीज मतलब वो ऐसा जाल बिछा के जिसमें खेलते हैं सर्कस वाले, उसमें कोई अच्छे नहीं थे लोग। And their acquaintances with animal was only at the dinner table. Acquaintance परिचित। There are four acquaintances I have in Raipur. Raipur में मेरे चार परिचित हैं। I have no acquaintance in Canada. Canada में मेरे कोई परिचित नहीं हैं। टू बी एक्वाइंटेड विथ मतलब से परिचित होना। I am not acquainted with car driving. I am not much acquainted with car driving. Car driving से मेरा ज़्यादा ताल्लुकात नहीं पड़ा है, परिचय नहीं हुआ है, अच्छे से नहीं चला सकता। You must be acquainted with the weather of that area before you go there. वहाँ जाने के पहले वहाँ के मौसम से अपने को अच्छी तरह परिचित कर लो, जान लो, समझ लो। सो एक्वाइंटेड विथ। सो ये लोग कोई वो जो ट्रपीज में कोई पारंगत तो दिखे नहीं, और रही जानवरों से इनकी आ, उसकी बात, परिचय की बात, तो जानवर से केवल ये डिनर टेबल पे इनका परिचय था, उससे ज़्यादा नहीं। They were not acquainted with animals only at the dinner table, but they presented two plays in a most professional manner. लेकिन उन्होंने दो शानदार नाटक किए। प्ले माने नाटक, प्ले माने नाटक, खेलकूद तो है ही, और प्ले का अर्थ होता है नाटक भी। Today I am going to watch a play in Shaheed Smarak Hall. आज मैं शहीद स्मारक हॉल में एक नाटक देखने जा रहा हूं। सो, यद्यपि जानवरों से इनका ज़्यादा कोई ताल्लुक नहीं था, ट्रेपीज पे भी कोई ज़्यादा इनका अनुभव नहीं था, लेकिन दो बड़े शानदार नाटक इन्होंने किए और बड़े प्रोफेशनल वे में। प्रोफेशनल तरीके से मतलब बहुत जैसे व्यावसायिक तरीके से उन्होंने ये नाटक करवाए। नाटक के नाम क्या थे? Jothan Valley and Forgotten Factor. Their Jothan Valley and their Forgotten Factor ran several shows. उसके बहुत से शो चले। देखिए वर्ड है रैन, कहाँ से आया? रन से। रन रैन रन, रन माने दौड़ना, पर यहाँ पर चलना भी होता है। बहुत दिनों तक ये सिनेमा चला। The film Sholay ran for 3 years in one talkies in Bombay without a break. Sholay film 3 साल तक बॉम्बे की एक टॉकीज में बिना किसी ब्रेक के चली। It ran for 3 years. तो रैन का मतलब दौड़ना नहीं होता, यहाँ रैन का मतलब है चलना। उतने दिन तक वो चला। और नाटक के क्या नाम थे? The Forgotten Factor and the Jothan Valley. Madras में इसके बहुत सारे शो हो गए। And along with other citizens of the country, of the city, we also went. शहर के अन्य गणमान्य व्यक्तियों के साथ साथ हम लोगों ने भी उसे देखा। अलोंग विथ के साथ साथ, अलोंग विथ मतलब के साथ, सिटीजन्स मतलब नागरिक, अन्य नागरिकों के साथ हमने भी इसे देखा। और हम लोग कितने थे? 600 लोग। हम लोगों का मतलब जैमिनी फैमिली में जो 600 लोग थे उन्होंने भी ये नाटक देखे। And we saw this natak over and over again. Over and over again मतलब बारंबार, याद रखेंगे। ओवर एंड ओवर अगेन मतलब बारंबार। Why are you reading this page over and over again? Why are you reading this message over and over again? तो इस मैसेज को तुम बारंबार क्यों पढ़ रहे हो? So over and over again, the message of this were usually plain and simple homilies. इस नाटक में सामान्यतया बड़ा प्लेन धार्मिक बातें थीं। सिंपल होमिलीज, होमिलीज मतलब हल्की फुल्की चर्चा, थोड़ा हल्का फुल्का लेक्चर, और बड़ी सरल भाषा, very simple. The message of the play were usually plain and simple homilies, but the costumes and the lights were first rate. The stage was first rate. First rate मतलब A1 जिसको आप बोलते हैं, शानदार। क्या चीज शानदार थी? लाइट इफेक्ट, सेट का इफेक्ट और कॉस्ट्यूम्स। कॉस्ट्यूम मतलब कपड़े।
जिस कपड़ों में कलाकारों ने, नाटककारों ने, नाटक करने वालों ने नाटक किया, जिस मंच पर नाटक किया और जैसी लाइट की प्रभाव था, बड़ा शानदार था। उस मामले में ये लोग प्रोफेशनल लगते थे। तो the costumes are first rate, top class. Madras and Tamil drama community were terribly impressed by the scene of sunrise and sunset. Madras के लोग और इसके अलावा नाटक देखने वाले लोग, कई लोग होते हैं ना जो लगातार नाटक करते हैं, व्यस्त रहते हैं उसमें, अपने को नाटक से जोड़ के रखे हैं, जैसे संगीत में, कला में, पेंटिंग में, ऐसे बहुत से लोग थिएटर में जुड़े रहते हैं। ऐसे लोगों की बड़ी तादाद थी चेन्नई में। तो मद्रास के लोग और नाटक करने वाले जो बहुत से लोग थे, दे वर टेरिबली इम्प्रेस्ड, बहुत ज़्यादा प्रभावित थे। किस बात से? स्टेज से, कॉस्ट्यूम से, लाइट से, इससे बहुत ज़्यादा प्रभाव। बाकी जो नाटक के जो डायलॉग्स थे बड़े सरल थे, प्लेन थे। होमिलीज जो उसमें थोड़ा बहुत लेक्चर दे देते थे, उसमें भी कुछ मज़ा नहीं था, लेकिन स्टेज में बड़ा आनंद, बड़ा मज़ा था। तो क्या हुआ, बहुत सारे तमिलनाडु के जो नाटक हुए बाद में, and for some years almost all Tamil plays had the scene of sunset and sunrise. परिणाम क्या हुआ इस नाटक का कि जो नाटककार थे, जो नाटक में रुचि रखते थे, उन्होंने आने वाले वर्षों में बहुत बार अपने नाटकों में सनराइज और सनसेट का जो दृश्य दिया, वो लगभग बुचानन की रीआर्मामेंट आर्मी के द्वारा दिए गए नाटक का ही बैकग्राउंड दिखता था। Sunset and sunrise in a manner that was Jothan Valley. तो वो सेट आखिर था क्या, क्या खासियत थी जिससे, जिसने लोगों को इतना प्रभावित किया कि आने वाले समय में मद्रास के अधिकतर नाटकों में सनराइज और सनसेट का सीन डाला गया। और उसमें क्या होता था, स्टेज बिल्कुल खाली, बेयर, बेयर मतलब खाली, बेयर मतलब बिल्कुल खाली, बेयर स्टेज, बिल्कुल खाली स्टेज होता था। A white black background curtain, पीछे बिल्कुल सफेद पर्दा, शुभ्र सफेद पर्दा, स्पॉटलेस वाइट पर्दा, very big curtain and a tune played on the flute. और बांसुरी पर एक संगीत बजता था, एक ट्यून बजती थी बांसुरी पर, फ्लूट माने बांसुरी। ये जो दृश्य था खाली स्टेज, सफ़ेद पर्दा, लाइट्स और फल की बांसुरी बजती हुई, ये दृश्य सनसेट और सनराइज के लिए बारंबार उपयोग किया जाने लगा चेन्नई में, मद्रास में उस समय। It some years later, I learned that the MRA was a kind of counter movement. It was some years later, कुछ वर्ष बाद, some years later, late से बना लेटर, कुछ वर्षों बाद I learned, मुझे मालूम पड़ा कि MRA जो है वो एक प्रकार का काउंटर मूवमेंट था। किसका counter movement? To international communism. International, it was counter movement to international communism. Communism के खिलाफ होने वाला ये एक खड़ा होने वाला एक मूवमेंट था, अर्थात ये लोग कम्युनिज्म के खिलाफ थे। And the big bosses of Madras like Vasan simply paid into their hands. और मिस्टर वासन, आपको याद है कौन है mister Vasan? Mister Vasan was the owner of Gemini Studio, Mister S S Vasan, जिनका जिक्र मैंने शुरू में किया है। तो ये मिस्टर एस एस वासन जैसे लोग प्लेड इनटू their hands, मतलब उनके घेरे में आ गए, उनके खेल में आ गए। They played into their hand. MRA was a kind of counter movement to international communism, and the big bosses of Madras like Mr. Vasan simply played into their hand. To play into the hands of somebody मतलब किसी के घेरे में आ जाना, किसी के लपेटे में आ जाना, किसी के झांसे में आ जाना, उसे कहते हैं to play into the hands of somebody. ओ हो हो, so and so has played into the hands of the criminal. अपराधियों के झांसे में आ गया, अपराधियों के घेरे में आ गया, लपेटे में आ गया, चपेटे में आ गया। To play into the hands of, याद रखेंगे, बहुत बढ़िया शब्द है, बहुत बढ़िया फ्रेज है। सो मिस्टर वासन जैसे लोग भी एमआरए के झांसे में आ गए। I am not sure however that this was indeed the case. Indeed माने वास्तव में, मैं वास्तव में ये निश्चितता के साथ नहीं कह सकता कि ये झांसे में आने वाली बात सच है, मुझे नहीं मालूम। I am not however, however यद्यपि, यद्यपि मैं सुनिश्चितता के साथ नहीं कह सकता that this was indeed the case, कि ये वास्तव में ये बात सच है। कौन सी बात? कि वासन उनके झांसे में आ गए और ये लोग काउंटर कम्युनिज्म के लिए आए हैं। However, this was indeed the case.
For the unchangeable aspect of these big bosses and their enterprises remain the same. For मतलब के लिए नहीं, फॉर मतलब यहाँ पर कुछ और मीनिंग है। अब इसको यदि हम पढ़ें तो देखिए, I am not however sure that this was indeed the case for the unchangeable aspect. For मतलब मैंने पाया, पाया क्या? अपरिवर्तनीय बदलाव, unchangeable aspect of these big bosses. ये जो बड़े-बड़े लोग थे इनमें मैंने कोई बदलाव नहीं पाया। इनका जो एंटरप्राइज है, इनका जो अपना धंधा था, अपना काम था, वो it remained unchanged, उसमें कोई बदलाव नहीं आया। M R A, no M R A, international communism और नो इंटरनेशनल कम्युनिज्म, इनसे कोई मतलब नहीं था इनके। M R A and no M R A, international communism और नो इंटरनेशनल कम्युनिज्म, इनके लिए कोई मायने नहीं रखता था। इनकी जीवन शैली जो है वो वैसे ही चलती रही, कोई बदलाव नहीं आया अपने काम के तरीकों में। ये आखिर बताना क्या चाह रहा है author? Author want to show कि कम्युनिज्म का प्रभाव बढ़ तो रहा था और ये लोग एंटी कम्युनिज्म के नाम से आए थे, पर इसका कुछ प्रभाव विशेष नहीं दिखा। The staff of Gemini Studio, the staff of Gemini Studio had a nice time. Gemini Studio के लोगों के लिए बड़ा अच्छा समय गुजरा। Hosting 200 people of all hues and sizes. Host करना मैंने मतलब आपको बताया मेजबानी करना। 200 लोगों की मेजबानी करने में इन लोगों को बड़ा मज़ा आया। Of all hues and size, hue माने कलर, सभी कलर के लोग, ब्लैक्स, वाइट्स और अलग-अलग देशों के लोग और अलग-अलग हाइट के लोग जो इसके मेंबर थे, किसके, एम आर ए के जो सदस्य थे, ऐसे 200 लोगों को होस्ट करने में, उनकी मेजबानी करने में जेमिनी स्टूडियो के 600 लोगों को बड़ा मज़ा आया। The staff of Gemini Studio had a nice time. Why? Hosting 200 people of all usual size और hues and sizes of at least 20 internationality. ये जो एम आर ए था इसमें लगभग 20 अलग-अलग देशों के लोग थे, इसीलिए उनकी साइज अलग थी, अलग-अलग हाइट के थे, अलग-अलग शारीरिक बनावट के लोग थे, अलग-अलग रंग के थे, ब्राउन भी थे, ब्लैक्स भी थे, वाइट भी थे।
यानी हमको बड़ा मज़ा आया। ऐसा ऑथर का कहना है कि जेमिनी के लोगों को बड़ा आनंद आया। उस दौरान ये 200 लोगों की देखभाल करते, खातिरदारी करते, तीमारदारी करते। It was such a change from the usual collection of crowd players. It was such a change from the usual collection of crowd players waiting to be slapped with thick layers of makeup by the office boy in the makeup department. It was such a change. ये एक बड़ा अच्छा बदलाव था। किस चीज़ से? किस चीज़ से बदलाव था? रोज भीड़ को ऑफिस बॉय के द्वारा इकट्ठा किया जाना और फिर वो ऑफिस बॉय के द्वारा क्या करना, उनके चेहरों पर, भीड़ के, भीड़ में शामिल व्यक्तियों के चेहरों पर रंग स्लैप करना। पहले आपको बताया था कि ऑफिस बॉय का यही काम था। और ये जो सज्जन थे राइटर अशोक मित्रन, ये कोने में न्यूज़पेपर की फाइल कटिंग करते थे, तो उनके सामने बस वही दिखाई देता था कि ऑफिस बॉय जा रहा है, भीड़ इकट्ठी कर रहा है, भीड़ को कलर मार रहा है। उस रूटीन चीज़ से ये बदलाव बड़ा अच्छा लगा। Waiting to be slapped, slap मतलब थप्पड़ मारना नहीं, यहाँ पर स्लैप मतलब होगा रंग का थप्पड़, रंग को चेहरे में लगाना। और क्यों लगाते थे रंग? टू फिल द पोर्स, चेहरे में जो छिद्र होते हैं उन छिद्रों पर रंग भरना, ताकि उसके बाद जैसा बनाना है आदमी को, दिखना है, वैसा कलर उसके ऊपर लगाना। ये तो केवल पोर्स को भरने के लिए रंग लगाता था ऑफिस बॉय। तो from a usual collection of crowd players to be slapped with the layers, thick layers of makeup by the office boy in the makeup department. Makeup department के उस ऑफिस बॉय के द्वारा जो काम किया जाता था रोज रोज भीड़ को इकट्ठा करके उन पे कलर मारना चेहरे पे, so it was a change, एक बहुत बड़ा बदलाव था, a welcome change. Now we come to the next paragraph, a turning point. यहाँ तो हुआ एमआरए की बातचीत, एमआरए की गतिविधि से कैसे प्रभाव पड़ा जेमिनी क्लब पे, जेमिनी स्टूडियो में। अब हम कहानी आगे लेते हैं। ए फ्यू मंथ्स लेटर, कुछ महीनों बाद, the telephone lines of the big bosses of Madras buzzed once and once again. We at Gemini Studio cleared a whole shooting stage to welcome another visitor.
A few months later. अब ये एमआरए के लोगों को हमने बड़ा, बड़ी खातिरदारी की और बड़ा मज़ा आया। कई बार, कई कई बार इनके नाटक देखे। नाटकों का प्रभाव भी हमने समझा, लाइट और स्टेज का प्रभाव। यद्यपि नाटक में स्वयं कुछ मज़ेदार चीज़ नहीं थी, मेरे लिए भी थोड़ा बदलाव था, ऑथर कहते हैं। और ऐसा कहते हुए समय निकल गया। उसके बाद जेमिनी स्टूडियो वापस अपने काम में लग गया। लेकिन कुछ महीनों बाद फिर खबर आई, telephone lines of the big bosses of Madras buzzed. Buzz मतलब हलचल होना। The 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 Raipur is buzzing with lot of activities. Raipur में अब बहुत सारी गतिविधियों की हलचल पता चलती है, हलचल हो रही है बस। तो मद्रास के जो बड़े-बड़े लोग थे, उनकी टेलीफोन लाइनें अब लगातार खनखना रही थी, घनघना रही थी। क्यों? Once again we at Gemini Studio cleared a whole shooting stage. एक बार हमें फिर आदेश आया कि जो शूटिंग का जो स्टेज है उसे पूरा साफ करो। पहले कब आया था ये आदेश? जब एमआरए आया था। किस वर्ष? उन्नीस सौ बावन में। उसके मुखिया कौन थे? फ्रैंक बुचनान। कितने लोगों के साथ आए थे? दो सौ लोगों के साथ। कि क्या किया उन्होंने? दो नाटक किए। कोई सर्कस नहीं था। शुरू में तो ऐसा लगा कि ये सर्कस है, लेकिन सर्कस नहीं था। ये लोग आए थे नाटक करने और चले भी गए। लेकिन अब फिर खबर आई कि एक और दल कोई आ रहा है, कोई और आ रहे हैं, और इसलिए भाई अपना स्टेज बिल्कुल साफ कर दो। और जेमिनी स्टूडियो को ये आदेश मिला कि यहाँ पर वो कार्यक्रम होगा। We at Gemini Studio cleared a whole shooting stage to welcome another visitor. एक और अतिथि के स्वागत के लिए अब तैयार हो जाओ। All they said was that he was a poet from England. और जब लोगों ने पूछा कि भाई कौन आ रहा है, क्या आ रहा है, तो लोगों ने कहा कि एक इंग्लैंड का एक पोएट है, कवि है। एमआरए के समय में लोगों ने कहा था इंटरनेशनल सर्कस है, लेकिन निकला कुछ और। यहाँ पर अब पोएट की बात हो रही थी। एक अंतर्राष्ट्रीय, एक बहुत बड़ा पोएट आ रहा है। The only poet from England the simple Gemini staff knew or heard of were Wordsworth और टेनिसन। जेमिनी सर्कस, जेमिनी स्टूडियो में काम करने वालों ने इंग्लैंड के तो दो ही पोएट के नाम सुने थे, और वो कौन से थे? वर्ड्सवर्थ और टेनिसन। बहुत प्रसिद्ध कवि हैं ये। Wordsworth is probably the most read poet in the world.
Written some of the best poems. आपको पढ़ना चाहिए इनकी कविताएँ and some of the best lines of Wordsworth are you can see here. Similarly, Tennyson, Lord Tennyson. Wordsworth की इन लाइनों के अलावा टेनिसन की भी कुछ लाइनें बड़ी प्रसिद्ध हैं। To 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 quote a few lines they are here. तो हमको तो केवल दो ही कवियों को के नाम मालूम थे। जब हमको पता लगा कि इंग्लैंड से कोई कवि आ रहा है और इसलिए जेमिनी स्टूडियो को बिल्कुल सजा दिया जाए, तो हम लोगों ने पता था जी कि कुछ समझ में नहीं आया। किसी ने कहा कोई कवि आ रहा है, हमको दो ही कवि के नाम मालूम थे। लेकिन जो थोड़े ज़्यादा पढ़े लिखे लोग थे हमारे ग्रुप में, उनको कुछ और नाम मालूम थे। The more literate ones, literate मतलब ज़्यादा पढ़े लिखे लोग, उनको कीट्स के बारे में मालूम था, शैली के बारे में मालूम था, बायरन के, के बारे में मालूम था, थोड़े ज़्यादा पढ़े लिखे लोगों को। तो क्या ये लोग में से कोई आ रहे हैं? पर ये तो पुराने हैं। अब कौन पोएट है? ये टेनिसन और वर्ड्सवर्थ, कीट्स, बायरन, शैली, ये तो सब गुजर चुके हैं। And one or two might have faintly come to know of someone by the name Eliot. एक आध दो ऐसे भी होंगे हमारे ग्रुप में 600 में जो शायद फेंटली, मतलब बहुत हल्का फुल्का, बहुत उनको सतही ज्ञान होगा किसके बारे में, know of someone by the name Eliot, T S Eliot उस कवि का नाम है, very famous poet of the twentieth century. हो सकता है एक आध किसी को हम में से टी एस इलियट के बारे में मालूम हो, लेकिन who was the poet visiting Gemini Studio now? पर अब कौन आ रहा है जेमिनी स्टूडियो भाई? और इस प्रकार सबके मन में ये कौतूहल था कि आ कौन रहा, कौन सा कवि आ रहा। पहली बात कवि आ रहा है ना, ये भी एक सवाल था, क्योंकि पिछली बार सर्कस आ रहा है हमने सुना और पता लगा नाटक करने वाले लोग आए थे, तो इस बार क्या है? He is not a poet, किसी ने कहा, वो कवि नहीं है, he is an editor, वो संपादक है। एडिट करना मतलब संपादकीय करना, काट छांट करना, बदलाव करना। तो किसी ने कहा नहीं नहीं वो कवि नहीं है, वो एडिटर है। That's why the boss is giving him a big reception. इसीलिए बॉस जो है उसका बहुत शानदार तरीके से स्वागत कर रहे हैं।
रिसेप्शन मतलब स्वागत भोज होता है ना, शादी का रिसेप्शन आपने सुना है, टू रिसीव से बना है। रिसेप्शन शब्द जो बना है वो टू रिसीव, टू रिसीव मतलब पाना, प्राप्त करना, किसी को पाना स्वागत में, स्वागत द्वार में, उससे बना है reception. So the boss is giving him a big reception because he is an editor, क्योंकि वो किसी पत्रिका का, समाचार पत्र का संपादक है, इसीलिए भाई वासन साहब जो हैं वो इतना बड़े स्तर पर उसका स्वागत करवा रहे हैं। Vasan was the editor of popular Tamil weekly Ananda Vikatan. Vasan स्वयं भी एक बहुत चर्चित पॉपुलर तमिल वीकली के एक साप्ताहिक पत्रिका के, जिसका नाम आनंद विकातन था, उसके संपादक थे। तो हो सकता है चूंकि वो स्वयं संपादक हैं, उन्होंने इंग्लैंड से किसी संपादक को आमंत्रित किया हो। लेकिन हाँ, he was not the editor of any of the known names of British publications in Madras. इतना तय था कि जो सज्जन आ रहे थे वो किसी जानी मानी पत्रिका के, किसी जानी मानी अंग्रेजी पत्रिका के जो मद्रास में छपती है उसके संपादक हो, ऐसा नहीं था। Because ये तो सबको जेमिनी स्टूडियो वालों को मालूम था। That is already, that is those known at the Gemini studio. So he was certainly not editor of some famous British publication in Madras, नहीं तो जेमिनी वालों को मालूम होता। Since the top men of Hindu were taking the initiative, the surmise was that the poet was the editor of a daily. अब देखिए, गेस चल रहा, कौतूहल तो है ही, अब सब अंदाजा लगा रहे हैं, तुक्का लगा रहे हैं ठीक कौन आ रहा होगा, और ये क्लियर नहीं हो रहा है कौन आ रहा है, क्योंकि since the top man of the Hindu, the Hindu जो है वो दक्षिण भारत की सबसे प्रसिद्ध आ, समाचार पत्र है, अखबार है, दक्षिण भारत का सबसे प्रसिद्ध अखबार द हिंदू। और द हिंदू के लोग उसके स्वागत की तैयारी में लगे हुए हैं। हिंदू के लोग उस व्यक्ति के आने की उत्सुकता दिखा रहे हैं और इनिशिएटिव ले रहे हैं, मतलब आगे आगे, to be to take initiative मतलब आगे आगे होना, और आगे आगे उसके स्वागत के लिए तैयारी कर रहे हैं। The surmise was, surmise मतलब निष्कर्ष, अंदाज।
निष्कर्ष, अंदाज मतलब surmise. I surmise that he will do well. From the hard work that he has done I surmise he will do well. जो कठिन श्रम उसने किया है उससे मुझे अंदाज है कि वह सफल होगा, अच्छा करेगा। टू सरमाइज, सो दस, और यहाँ सरमाइज नाउन है। The surmise was that the poet was the editor of a daily. चूंकि द हिंदू भी एक डेली था, डेली मतलब रोज छपने वाला अखबार, रोज छपने वाले अखबार को बोलते हैं या मैगजीन को बोलते हैं द डेली, डेली मैगजीन। और साप्ताहिक जो होता है उसे कहते हैं वीकली मैगजीन, और जो पंद्रह दिन में छपता है उसे कहते हैं क्वार्टरली मैगजीन, और जो महीने भर में छपता है उसे मंथली मैगजीन, जो दो वीक में छपता है उसे bi weekly, bi weekly. So this Hindu was a daily. तो किसी ने कहा जिस तरीके से हिंदू पत्रिका के लोग, हिंदू अखबार के लोग इसके स्वागत की भरपूर तैयारी कर रहे हैं इस व्यक्ति के, ऐसा लगता है कि वो आने वाला व्यक्ति भी किसी डेली अखबार का संपादक है। ये सब गेस चल रहा है, अंदाज लगा रहे हैं लोग। The surmise was that the poet was the editor of a daily. लेकिन हाँ, इतना तय है कि वो मैनचेस्टर गार्डियन या लंदन टाइम्स का एडिटर नहीं है। बहुत बड़ी मैगजीन थी मैनचेस्टर गार्डियन और लंदन टाइम्स, बहुत विश्व प्रसिद्ध, बहुत बहुत बड़ी विश्व प्रसिद्ध समाचार पत्र हैं, आज भी छपते हैं। तो इतना बड़ा भी कोई संपादक नहीं है, मानो कि वो मैनचेस्टर टाइम्स का हो या मैनचेस्टर गार्डियन का हो या लंदन टाइम्स का हो, ये भी अंदाज हो गया था। That was all that even the most well informed among us knew. बस इतना ही हम में से सबसे ज़्यादा जानने वालों को मालूम था, बस। That was all, बस इतना मालूम था। That even the most well informed, well informed मतलब जिनको सबसे ज़्यादा मालूम था इस घटनाक्रम के बारे में, उनको भी बस इतना ही मालूम था कि कोई संपादक आ रहा है, वो भी शायद किसी डेली का है, किसी समाचार पत्र का है इंग्लैंड का। लेकिन हाँ, मैनचेस्टर गार्डियन और लंदन टाइम्स के लेवल के पत्रिका का संपादक नहीं है, और आदि आदि दुनिया भर की बातें मद्रास में होने लगी। एट ला अभी इतनी सब इतनी सब भूमिका, कितनी चर्चा हो रही है। जैमिनी को बहुत सजाया संवारा गया, द हिंदू के लोग जुड़ गए। द हिंदू बहुत बड़ी पत्रिका है, बहुत बड़ा समाचार पत्र का ग्रुप है, बहुत प्रतिष्ठित है। उसके लोग भी जिसके स्वागत की तैयारी में पूरी तरह अपने को झोंक दिए। तो स्वाभाविक है मद्रास में चर्चा हो रही थी और जैसा शुरू में ही कहा कि all the phones of the big bosses were buzzing in Madras. Madras में बड़े बड़े लोगों के यहाँ लगातार फ़ोन आ रहे थे, लंदन से, दिल्ली से और सब जगह से इस व्यक्ति की यात्रा को लेकर। लेकिन कौन व्यक्ति है इसकी कोई जानकारी नहीं। Even the most well informed did not know. अब क्या होता है? एट लास्ट, अंततः, around four in the afternoon, अंततः शाम के चार बजे, द पोएट ब्रैकेट में द एडिटर अराइव्ड और the editor. हमको तो पोएट बताया गया था, लेकिन कोई लोग कह रहे थे एडिटर, संपादक, तो इसलिए ब्रैकेट में लिख दिया है पोएट और द एडिटर. अराइव्ड, चार बजे वो पहुँचे। He was a tall man, और एक ऊँचे पूरे आदमी थे, वेरी मच इंग्लिश, पूरे अंग्रेज दिखते थे, पक्के अंग्रेज थे, वेरी सीरियस, बड़े सीरियस दिखते थे, and of course very unknown to all of us, और हाँ, हम सब के लिए अनभिज्ञ व्यक्ति थे वो, अर्थात हम में से कोई उनको नहीं पहचान पाया। इतना जरूर देखे कि बड़ा सीरियस आदमी दिख रहा है वो, बड़ा ऊँचा पूरा है, पक्का अंग्रेज है, और आ, अंग्रेजी तो बहुत अच्छी आती होगी। Battling with half a dozen pedestal fans. Pedestal fans क्या होता है? और बैटलिंग विथ मतलब, बैटल माने लड़ाई, तो half a dozen pedestal fan, pedestal fan मतलब ऐसा पंखा जो स्टैंड में खड़ा होता है। एक तो होता है वॉल माउंटेड फैन, किनारे जो लगता है वॉल माउंटेड फैन। एक होता है सीलिंग फैन जो छत में लगता है, और एक होता है पेडस्टल फैन जो जिसमें लंबा डंडा होता है, उसे क्या कहते हैं? पेडस्टल फैन। और एक होता है टेबल फैन। तो सीलिंग फैन और टेबल फैन आप सब जानते हैं, बड़ा कॉमन है। दीवार में लगने वाले पंखे को कहते हैं वॉल माउंटेड फैन, और जो ज़मीन में ऐसा खड़ा कर दिया जाता है उसे कहते हैं pedestal fan. So battling with half a dozen pedestal fans, करीब आधा दर्जन अर्थात छह ऐसे पंखे लगे थे, उसके साथ एक तरीके से थोड़ा द्वंद्व हो रहा था, थोड़ी कठिनाई भी हो रही थी। जब वो आए तो आ, On the shooting stage, जब स्टेज पे जब पहुँचे तो ये छह पंखे घनघना रहे थे। The boss read out long speech. छह पंखों की आवाज़ आ रही है, उनकी हवा की आवाज़ आ रही है। अंग्रेज मंच पे आते हैं, चार बजे का समय, और the boss, the boss मतलब मिस्टर वासन, जेमिनी स्टूडियो के ओनर, उन्होंने एक लंबा भाषण दिया, long speech. It was obvious that he too knew precious little about the poet. Obvious मतलब दृष्टि, दृष्टिगोचर होना, महसूस होना, लगना। ऑब्वियस दिखाई देना। It was obvious that he too knew precious little, बहुत कम। प्रेशस मतलब बहुत। It is precious costly, बहुत महँगा है। Precious time is wasted in sleeping, बहुमूल्य समय सोने में गंवा दिया। It is a precious stone, ये पत्थर जो है बड़ा महँगा है, जो हम अंगूठी में कई बार लगाते हैं, मूंग का पत्थर, डायमंड और ये जो प्रेशस, प्रेशस स्टोन मतलब महँगे पत्थर। तो यहाँ पर ऑथर कहता है ही न्यू प्रेशस लिटिल। अब यहाँ तो महँगा अर्थ नहीं होगा, प्रेशस लिटिल मतलब बहुत थोड़ा। Precious little, I know precious little about, uh, about this film, इस फिल्म के बारे में मेरे को बहुत कम ज्ञान है। Can you please tell me something about Jagdalpur? Well I know precious little about it. क्या तुम जगदलपुर के बारे में मुझे कुछ बताओगे, मैं जा रहा हूँ। तो मैं कहूँगा अरे नहीं भाई, मैं बहुत थोड़ा जानता हूँ जगदलपुर के बारे में। So precious little. So the, the boss also knew precious little about the poet. Boss भी इस पोएट या ब्रैकेट में संपादक के बारे में ऐसा लगा बहुत कम जानते हैं, यद्यपि उन्होंने एक बड़ा लंबा भाषण झाड़ दिया। The speech was all in the most general term. जो उनका भाषण था हमारे बॉस का, वो बड़ा एक सामान्य था, जनरल टर्म, जनरल भाषण था। But her but but the speech had here and there words like freedom, democracy. The boss Mister Vasan ने जो भाषण दिया बड़ा लंबा था, थोड़ा बोरिंग भी था क्योंकि बड़ा सिंपल था, लेकिन हाँ बीच बीच में it was peppered with words like freedom and democracy. वहाँ उस भाषण में जब तब स्वतंत्रता, लोकतंत्र, ऐसे शब्द डाले गए थे। पेपर्ड विथ, पेपर क्या होता है? पेपर मतलब जो सॉल्ट एंड पेपर जो हम आ, खाने में खा डालते हैं, तो पेपर्ड विथ मतलब उससे less. So it was pepper, his speech was peppered with sarcastic, sarcasm. उनका भाषण वो व्यंग से भरा हुआ था। पर यहाँ पर ऐसा नहीं था, यहाँ पर तो बड़ा सरल भाषण था। It was peppered with few good words like democracy and लोकतंत्र एंड फ्रीडम एटसेट्रा। बस यही हमको समझ में आया। Then the poet spoke. इतने लंबे भाषण के बाद अब कवि महोदय खड़े हुए और the editor जो भी थे वो वो तो हमको अभी तक समझ में नहीं आया कि थे कौन, हैं कौन वो। लेकिन अब जब उनका टर्न आया और वो खड़े हुए, he could not have addressed a more dazed and silent audience. ऐसा लगता है कि इससे पहले कभी उन्होंने इतना शांत भीड़ और इतनी भौचक्की भीड़ को कभी भाषण नहीं दिया होगा। डेज्ड मतलब चमक जाना, I dazed, more dazed and silent audience. वो आवाज हक्का बक्का होकर चुप होके बस सुन रहे थे, शांत थे बिल्कुल। ऐसा लगता है कि इस व्यक्ति ने कभी इतने शांत माहौल में भाषण नहीं दिया होगा। No one knew what he was talking about. किसी को समझ में नहीं आ रहा था कि वो किस बारे में बात कर रहे हैं। वो अपना बोलते चले गए। No one knew what he was talking about. What मतलब क्या, किसी को समझ में नहीं आया कि वो क्या बात कर रहे हैं। And his accent defeated any attempt to understand what he was saying. और उनका जो बोलने का उच्चारण था, एक्सेंट मतलब उच्चारण, एक्सेंट बोलने का लहजा, हर राज्य के लोगों के बोलने का अलग अलग लहजा होता है। जैसे उदाहरण के लिए हिंदी उत्तर प्रदेश में भी बोलते हैं, बिहार में भी बोलते हैं, मध्य प्रदेश में भी बोलते हैं, छत्तीसगढ़ में भी बोलते हैं, लेकिन बुंदेलखंड में भी बोलते हैं। लेकिन पाँचों जगह में हिंदी की बोली जो है उसको बोलते समय एक अलग तरीका रहता और आप समझ जाते हैं कि अरे ये तो यूपी का है, ये बिहार का है।
ये मध्य प्रदेश का हो सकता है ये व्यक्ति, तो वो एक्सेंट कहलाता है। क्या कहलाता है? एक्सेंट। तो वो जो अंग्रेज जो बोल रहा था उसको लोगों की समझ से परे था। No one could understand what he was saying. अब समझ से परे क्यों था? The whole thing lasted about an hour. ये जो पूरा कार्यक्रम था वो करीब एक घंटा चला। लास्ट मतलब अंतिम नहीं, लास्ट मतलब ये समझते हो इतने दिन तक चलना। This you have given me five thousand rupee, it will last for three months. आपने मुझे पाँच हजार रुपये दिए हैं रायपुर में रहने के लिए, ये तीन माह से ज़्यादा नहीं चलेगा। सो लास्ट मतलब अंतिम नहीं। He could not have addressed a more dazed and silent audience. No one knew what he was talking about. The whole thing lasted an hour. ये सब पूरा कार्यक्रम जो है लगभग एक घंटा चला। Then the poet left and we all dispersed in utter bafflement. To disperse मतलब, आ, भंग हो जाना। Assembly is dispersed now. अब असेंबली भंग हुई, सब अपनी अपनी कक्षा में जाएं। टू डिस्पर्स द क्राउड मतलब तितर बितर करना। तो यहां पर तितर बितर करना, भंग करना होगा कि disperse in bafflement, utter bafflement. Baffle मतलब बड़ा अजीब, हम लोग सब आश्चर्यचकित हो गए, समझ नहीं पा रहे थे। बैफल्ड मतलब, आ, अचंभित, बैफल्ड मतलब पहेली नुमा एक हमारे दिमाग में आ जाना बात। We were baffled what to do, हमको समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करना है। सो, यहाँ पर अब हमको इन्होंने भाषण दिया, सब खत्म हुआ और हम लोग सब अब तितर बितर हुए, लेकिन कैसे? बैफल, we were baffled, समझ नहीं आ रहा था कि कौन है ये, क्या है, क्या बोला वो। In utter bafflement, what are we doing. और हमको लगा हम कर क्या रहे हैं यहाँ पे, आए हैं उसका भाषण सुने, ये आदमी कौन है नहीं जान रहे हैं, इसका डिटेल्स नहीं जान पा रहे हैं, क्या बोला वो समझ में नहीं आ रहा है, तो what are we doing. Author बोलते हैं जो स्वयं वहाँ उस घटना में थे वो कहते हैं हम लोग को किसी को समझ में नहीं आया कि हम कर क्या रहे हैं। What is an English poet doing in a film studio which makes Tamil films for simplest sort of people? ये जो पोएट है वो यहाँ स्टूडियो में क्या कर रहा है? वो स्टूडियो जो तमिल भाषा में फिल्म बनाता है, बड़ी सरल सादी जनता के लिए फिल्म बनाता है, उस स्टूडियो में इस कवि का क्या काम?
उसका क्या लेना देना? What is this English poet doing in this film studio?